Welcome to my YouTube channel. दोस्तों, अगर आप भी एक नए यूट्यूबर हो या एक सक्सेसफुल यूट्यूबर बनना चाहते हो तो आपको इन तीन चीज़ों के बारे में बिल्कुल पता होना चाहिए। एक तो copyright claim क्या होता है, एक copyright strike और एक यूट्यूब गाइडलाइन Strike क्या होती है। फ्रेंड्स, अगर इन तीनों चीज़ों के बारे में आपको नहीं पता तो जुड़े रहिए लास्ट तक मेरे साथ वीडियो में, मैं आपको बिल्कुल डिटेल के साथ बताऊंगा ये Strike क्या होती है और इनमें क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है, इनको कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं copyright claim की। फ्रेंड्स, इसके अंदर youtube copyright claim हमको तब भेजता है तब मान लो हम किसी का दूसरे का कंटेंट उठा के कॉपी पेस्ट करके और उसको यूट्यूब पे पब्लिश कर देते हैं। जैसे कि मान लो हमने किसी का कंटेंट यूज किया और उसका उसमें जैसे सॉन्ग्स है या फोटो है या कुछ भी किसी दूसरे का, अगर वो यूट्यूब को रिपोर्ट करता है कि इस बंदे ने हमारा कंटेंट यूज किया है तो दोस्तों copyright claim आएगा। दोस्तों, इसमें ज़्यादा टेंशन की बात नहीं होती copyright claim में, ना ही आपका वीडियो डिलीट होगा ना कुछ होगा। लेकिन बस बात इतनी है फ्रेंड्स, तब भी आप अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए भेजेंगे तो दोस्तों इस वीडियो का जो Watch टाइम है और जो भी इस पे व्यूज़ आए हैं वो काउंट नहीं होगा फ्रेंड्स। इसमें डरने की ज़्यादा इतनी कोई ज़रूरत नहीं होती, लेकिन मैं बेस्ट आपको सजेस्ट करूंगा ऐसा हमको नहीं करना ताकि हमारे चैनल पे नेगेटिव इफेक्ट पड़े। बाकी इससे ना आपका वीडियो डिलीट होगा ना कुछ। लेकिन जब भी आप चैनल मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करेंगे फ्रेंड्स तो इस पर इसके जो व्यूज़ है और जो भी इस पर आपने किया है मेहनत, वो सारी वेस्ट चली जाएगी। वो उस टाइम यूट्यूब चैनल मोनेटाइजेशन के टाइम काम नहीं आएगा। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं दूसरी copyright strike की। ये थोड़ा दोस्तों, ये थोड़ी सी खराब चीज़ है, इसके बारे में बताता हूँ आपको copyright strike कैसे आती है। फ्रेंड्स, copyright strike में क्या होता है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। जैसे कि हम किसी को पहले का दूसरे का कंटेंट उठा के उसके यूज करते हैं, उसमें सॉन्ग्स, फोटोज, वीडियो जो भी आ गया उसके बारे में पहले बता चुका हूँ। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें भी सेम वही चीज़ है। मान लो अगर हम किसी के कंटेंट को उठाकर कॉपी पेस्ट करते हैं या किसी दूसरे का कंटेंट यूज करते हैं और वो यूट्यूब को बताता है कि इस बंदे ने हमारा कंटेंट यूज किया है या कुछ भी, तो दोस्तों इस copyright strike में ये होता है, यूट्यूब आपको एक copyright strike भेजेगा कि आपने उसका ये मटेरियल यूज किया है। और अगर दोस्तों ये Strike आपको 90 डेज में तीन बार आ गई तो फ्रेंड्स सही बता रहा हूँ, आपका चैनल सस्पेंड भी हो सकता है और ये आपके चैनल के लिए बहुत ही बुरा होगा। तो दोस्तों इस चीज़ से बच के रहिए। ऐसे में यही करना है आपको, अगर आपके पास copyright strike आती है तो फ्रेंड्स उस वीडियो को तुरंत डिलीट कर देना। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरे नंबर की, youtube community guidelines strike। ये क्या होती है दोस्तों? इसमें दोस्तों ये होता है, मैं आपको डिटेल के साथ बताता हूँ। यूट्यूब की कुछ गाइडलाइंस होती है कि आप किस तरह के वीडियोस अपलोड कर सकते हैं, किस तरह के नहीं कर सकते। फ्रेंड्स मैं बताता हूँ, जैसे कि मान लो हैरेसमेंट, एब्यूजिंग, गाली गलोच या कोई मर्डर होता हुआ या कोई इस तरह लड़ाई दंगों का जो ज़्यादा सीरियस होता है, यूट्यूब की गाइडलाइंस उसको अलाउड नहीं करती। फ्रेंड्स आप इस तरह के वीडियोस अपलोड नहीं कर सकते। अगर आपने ऐसा किया तो यूट्यूब आपको एक YouTube community guideline strike भेजेगा। और दोस्तों अगर ये स्ट्राइक ये भी अगर तीन बार आ गई तो दोस्तों इसमें भी पूरे पूरे चांसेस होते हैं फ्रेंड्स आपके चैनल के सस्पेंड होने का और आपके चैनल को रिजेक्ट करने में। दोस्तों ये ज़्यादातर लोगों को नहीं पता, मैंने सोचा ये चीज़ें मैंने फेस की है, मेरे साथ हुई है, मेरे ऐसा कोई यूट्यूबर नहीं है जिसके साथ ये नहीं हुआ हो कि उसके पास Copyright Claim नहीं आया हो या copyright Strike नहीं आई हो। लेकिन फ्रेंड्स एक बार आ जाती है, उस चीज़ को दोबारा रिपीट मत करना, मैं सही बता रहा हूँ, ये आपके यूट्यूब चैनल के लिए बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट रहेगा। और दोस्तों अगर ऐसा होता है, आप बार बार करते हैं, तो ये समझ लो कि आपका यूट्यूब चैनल कभी ग्रो नहीं होगा और आपका यूट्यूब चैनल कभी मोनेटाइज नहीं होगा। तो फ्रेंड्स इस चीज़ के बच के रहिए। मैंने तीन चीज़ें कवर की है आपको। एक Copyright Claim, जो कि ये होता है कि आप मान लो किसी दूसरे का कंटेंट का यूज कर रहे हो, जैसे मान लो सॉन्ग्स है या कुछ और है, बैकग्राउंड म्यूजिक है या फोटोज है, जिनको वो बंदा अलाउड नहीं करता कि इस चीज़ को कोई यूज करे, तो आपको यूट्यूब इसमें Copyright Claim भेजेगा। इसमें दोस्तों लेकिन डरने की जरूरत नहीं होती, मैं आपको बता चुका हूं, इसमें ना ही वीडियो डिलीट होगा ना कुछ होगा। लेकिन दोस्तों आपका चैनल मोनेटाइजेशन के वक्त इसका Watch टाइम काउंट नहीं होगा, ना व्यूज काउंट होगा। दूसरी दोस्तों मैंने बात की है Copyright Strike की, इसमें भी सेम चीज यही है, अगर आप किसी दूसरे का कंटेंट यूज किए हो और उस बंदे ने यूट्यूब को रिपोर्ट कर दी कि मेरा इसमें कंटेंट यूज किया गया है, और तो दोस्तों तो यूट्यूब आपको स्ट्राइक भेज सकता है। अगर दोस्तों तीन, अ, नब्बे दिनों में तीन बार अगर आपके पास स्ट्राइक आ गई दोस्तों आपका चैनल डिलीट हो सकता है, सस्पेंड हो सकता है। और तीसरी चीज बात की है फ्रेंड्स मैंने यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक, ये मैं बता ही चुका आपको। ऐसे फालतू के वीडियोस डालते हैं, जैसे मान लो लाइव कहीं मारपीट हो रही है या पुलिस के साथ कुछ हो रहा है, लड़ाई दंगा, हैरेसमेंट, अब्यूजिंग। तो फ्रेंड्स अगर आपको प्लीज़ लगा हो मैंने कोई चीज़ अच्छी बताई तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले किसी धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, ध्यान रखिए, बेस्ट ऑफ लक।